नमस्कार दर्शकों, मैं रवि पवार आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं हमारे ज्योतिषी चैनल RSP world पर। और आप सभी को सबसे पहले दीपावली पर्व की, धनतेरस पर्व की और देव उठनी ग्यारस पर्व की जो कि आने वाले हैं, इन सभी की अग्रिम शुभकामनाएं। क्योंकि ये जो वीडियो आप देख रहे हैं ये दीपावली 2020 इस साल का ये दीपावली स्पेशल वीडियो बनाया जा रहा है आप लोगों के लिए। और आप व्हाट्सएप पर जुड़े रहिए, ये जो स्क्रीन पर आपको नंबर दिखाई दे रहा है इस पर दीपावली का पूजन किस प्रकार करना है वो सारी विधि भी आपको व्हाट्सएप पर मैसेज के द्वारा बता दी जाएगी। तो दीपावली पे इसके अलावा और कोई वीडियो हमारा नहीं आएगा, यही वो वीडियो है जो कि दीपावली स्पेशल वीडियो है। तो पूजन की विधि तो आपको धनतेरस के एक दिन पहले या दो दिन पहले बता दी जाएगी, उसी के अंदर धनतेरस, दीपावली, देवउठनी ग्यारस सभी का पूजन विधि बता दिया जाएगा। और ये जो वीडियो लेकर आपके लिए लेकर आए हैं ये है दीपावली पर्व के लिए, धनतेरस पर्व के लिए और देवउठनी ग्यारस पर्व के लिए जो पूजन विधि होती है। पूजन विधि में पूजा करने के लिए जो एक पोटली तैयार की गई है इस बार, उसके बारे में। देखिए, ये पोटली तो खैर हम बहुत सालों से बना रहे हैं, काफ़ी सालों से हमने ये पोटलियाँ बनाई हैं और आप लोगों ने आदर सम्मान के साथ इसे प्राप्त भी किया है और इससे आपके जीवन में आपको लाभ भी मिला है। आप ही के बहुत सारे कमेंट्स हमें मिले थे और उसके आ, उन कमेंट्स में आपने बताया था कि अलग-अलग जो आ, लोगों को उसमें अलग-अलग फ़ायदे हुए, धन में, बरकत में, सभी चीज़ों में फ़ायदे हुए। तो आप में से बहुत सारे जो जातक हमसे जुड़े हुए हैं उनका कहना ये था कि जो पोटली है आप व्हाट्सएप पर उसके बारे में बताते हैं, एक उसका वीडियो ज़रूर से बनाया जाए भविष्य में और यूट्यूब पर उसके बारे में बताया जाए ताकि बहुत से लोगों को पता चल सके कि इस प्रकार की पोटली भी आरएसपी इंटरप्राइजेस की तरफ से और मेरी तरफ से रवि पवार एस्ट्रोलॉजर द्वारा सिद्ध की हुई ये पोटलियाँ हैं, ये अलग-अलग समय पर आपको मिलती हैं। तो देखिए, सामान्यतः होता क्या है कि साल में हम दो बार पोटलियों का निर्माण करते हैं। एक हो जाता है दिवाली के आसपास और एक हो जाता है नवरात्रे में। इसके अलावा अगर कुछ रहता है कि नहीं, कुछ ऐसे शुभ प्रसंग बन जाते हैं कि किसी प्रकार की कोई पोटली का निर्माण किया जाए तो महाशिवरात्रि के आसपास किया जाता है। लेकिन साल भर में जो सबसे बड़ी पोटली का निर्माण होता है, साइज में भी और इफेक्ट में भी, वो होता है दीपावली के पहले। क्योंकि दीपावली का जो पर्व होता है, धनतेरस का पर्व होता है, ये होता है बरकत का, कि हम इन पाँच दिनों में, ये जो पाँच दिनों का पर्व होता है, इसके अंदर इतनी बरकत प्राप्त कर ले हमारे जीवन में कि हमारे से वो बरकत पूरे साल भी खर्च ना हो। माता रानी, माता लक्ष्मी का आशीर्वाद, कुबेर भगवान का आशीर्वाद, विष्णु भगवान का आशीर्वाद हम सब पर बने रहे। तो ये एक ऑफिशियल वीडियो बनाया जा रहा है उन पूजन पोटलियों के बारे में कि ये क्या होती हैं। अब आपको सभी को एक साथ और पता चल जाएगा। बहुत से आप में से बहुत से लोगों ने तो पिछले साल भी ली थी, उसके पिछले साल भी से भी आप ले ही रहे हैं। कुछ जातक तो हमारे ऐसे जो साल में दो बार भी लेते हैं, तो इसके अंदर हम पूरी जानकारी देंगे। तो ये देखिए, जितनी भी आप पोटलियाँ देख रहे हैं ये सभी हैं दीपावली की पूजन पोटली, जिसका जो पूजन है आप धनतेरस से लेकर देवउठनी ग्यारस तक कर सकते हैं। यानी कि ये पोटली अगर आपने पहले मंगाई और आपके पास पहले आ गई धनतेरस के पहले, तो इसे धनतेरस में भी पूजन में रख सकते हैं, या फिर अगर धनतेरस तक नहीं आ पाई तो आप दीपावली में भी रख सकते हैं, या फिर अगर आपने आपको ने ये वीडियो बाद में देखा या आपका प्लान बाद में हुआ ये पोटलियाँ मंगाने का, तो आप इसे देवउठनी ग्यारस तक भी उपयोग में ले सकते हैं। तो इसका जो उपयोग है वो धनतेरस से लेके दीपावली के पर्व तक, उसके बाद देवउठनी ग्यारस के पर्व तक होता रहेगा। तो इसमें कोई ऐसा बंधन नहीं है कि ये सिर्फ एक दिन काम आएगी या दो दिन काम आएगी। अब इन पोटलियों का बनाने का कारण क्या है और इसकी उपयोगिता क्या है उसके बारे में बात करते हैं। देखिए, हमने पिछले साल बहुत से लोगों को मैसेज डाले थे, हमेशा ही डालते हैं कि दीपावली के पूजन पर्व में आपका जो पूजन का जो पटिया होता है जिसमें कि आप भगवान को विराजमान कराते हैं, उसके अंदर कौन-कौन सी चीज़ें उसमें होनी चाहिए। तो हमने आपको करीबन उसमें 10 से 15 चीज़ें बताई थी कि उसके अंदर शुक्र देवता की भी चीज़ें होनी चाहिए, गुरु भगवान की भी चीज़ें होना चाहिए, मंगल भगवान की भी पूजा होनी चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं लक्ष्मी जी का जो कनेक्शन है वो मंगल भगवान से भी है, शुक्र देवता से तो है ही, विष्णु भगवान का कनेक्शन जो है गुरुदेव, गुरु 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 ग्रह से है, गुरु बृहस्पति भगवान से है। तो इन सारी चीज़ों को लेने में पिछले साल की बात करते हैं, ज़्यादा पुराना नहीं करते हैं। कुछ कमेंट्स आए थे कि जो सामग्री हमने बताई थी वो आसानी से मिली नहीं, कुछ जड़ी बूटियों के नाम बताए थे, कुछ भस्मों के नाम बताए थे, कुछ उसमें आयुर्वेदिक चीज़ें भी थी, कुछ धातुएं भी थी जो आसानी से नहीं मिली। तो उस कारण फिर कमेंट्स ये आए थे कि पोटलियों का निर्माण आप ही अगर कर दें अगली बार से और हम सीधे अगर पोटली लेकर ही पूजन में रख लें तो ज़्यादा आसानी होगी हमारे लिए और सरलता से हम इस विधि को कर पाएंगे। तो इन पोटलियों में वही सामग्रियां हैं जो आपको पिछली बार बताई थी। क्या-क्या होता है? शुक्र देव से संबंधित सामग्रियां होती हैं, कोड़ियाँ होती हैं, गोमती चक्र होते हैं, उसके बाद इसमें भस्म होती हैं, अलग अलग जड़ी बूटियों की भस्म होती हैं, कुछ खड़ी जड़ी बूटियां भी होती हैं जो कि भस्म के रूप में नहीं ली जाती है, कुछ सिक्के होते हैं, हल्दी कंकु चावल होता है और गुरु देवता की कुछ चीज़ें होती हैं इसके अंदर, जैसे कि नारियल होते हैं। ऐसी ही सात्विक चीज़ें होती हैं। ये जो कुछ चीज़ें बताई हैं ये उदाहरण के तौर पे बता दी हैं, इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें होती हैं। जो भस्म होती है इसके अंदर, जो इसके इस पोटलियों के अंदर जो भस्म होती है वो करीबन पंद्रह जड़ी बूटियों की, अलग अलग जड़ी बूटियों की भस्म होती है। ऐसी जड़ी बूटियाँ होती हैं जो कि हमारे आयुर्वेद में भी काम आती है और हमारे सनातन धर्म में भी उपयोग होती है और बरकत करने के लिए काम आती है। तो ऐसे ही करीबन करीबन अगर सारी चीज़ों को मिला लिया जाए तो इसमें 21 से लेकर 28 प्रकार के अलग अलग जो चीज़ें होती हैं उसका मिश्रण होता है इस पोटली के अंदर, जो कि हमारे गुरु ग्रह पे भी काम करती है, शुक्र ग्रह पे भी काम करती है और मंगल ग्रह के पे भी काम करती है, क्योंकि मंगल होना हमारे परिवार में बहुत ज़रूरत है ताकि सब कुशल मंगल रहे और सब कुछ अच्छा रहे। तो इन्हीं सभी चीज़ों को मिलाकर इन सभी पोटलियों का निर्माण किया जाता है दीपावली पूजन के लिए, धनतेरस पूजन के लिए। ये सामग्रियां हैं, इसका उपयोग किस प्रकार से किया जाता है। जब भी ये पोटली आपके पास आती है, ये पूजन पोटली है और इसी पूजन पोटली से आपके घर में बरकत भी आएगी, सौभाग्य भी आएगा, आपके बिगड़े हुए काम भी बनेंगे और आपके अगर नवग्रह आपको परेशानी दे रहे हैं, क्योंकि देखिए भाग्य और सौभाग्य अगर इस शब्द को आज आप समझ गए आसानी से तो आप नवग्रह को भी समझ जाएंगे। कोई भी ग्रह कुंडली में जब आपको अशुभ प्रभाव देगा तो दुर्भाग्य लेकर आएगा और शुभ प्रभाव देगा तो सौभाग्य लेके आएगा। तो हम अगर इसको प्रैक्टिकली ऐसा समझें कि ये जो पोटलियाँ ये आपके घर में, आपके जीवन में, आपके व्यक्तित्व में अगर सौभाग्य को बढ़ाती है, भाग्य को बढ़ाती है, तो ऑटोमेटिकली नवग्रहों का शुभ प्रभाव आपको मिलने लग जाएगा। तो इसके अंदर हम उन्हीं सामग्रियों को इस्तेमाल करते हैं जो कि आपके सौभाग्य को बढ़ाने वाली होती है। इसके अंदर किसी भी प्रकार की तामसिक सामग्री, अनुचित सामग्री, किसी भी प्रकार के आ, मतलब जो इनलीगल चीज़ें हैं, जैसे कि किसी जानवर के शरीर का कोई भाग या कोई तांत्रिक क्रियाओं वाला कोई तांत्रिक जो एक प्रोसेस होती है, नेगेटिव प्रोसेस, शमशान क्रियाएं होती है, उसमें की किसी भी सामग्री का इन पोटलियों में उपयोग नहीं किया जाता है। सात्विक सामग्री होती है इसमें, धार्मिक सामग्री होती है, सनातन धर्म से जुड़ी सामग्री होती है, हमारे रोजाना के पूजा पाठ से लेके जो सब चीज़ें होती हैं उसकी सामग्रियाँ इन पोटलियों में डालकर इनका निर्माण किया जाता है।
इसका जो निर्माण कार्य है दीपावली के बहुत पहले ही शुरू कर दिया जाता है, ताकि जो कोरियर प्रोसेस होती है, जैसे कि क्या होता है कि इंदौर लोग, इंदौर शहर में हमारा आर एस पी इंटरप्राइजेस का ऑफिस है, लेकिन विजिटर ऑफिस बहुत कम वो हो पाता है, वहाँ पर विजिट नहीं हो पाती है। ऑफलाइन ऑफिस है, सारा जो काम होता है ऑनलाइन होता है। जैसे कि आप लोग जुड़े हैं, आपको पता ही है, कुंडलियों का अध्ययन जो होता है वो भी ऑनलाइन होता है, हस्तरेखा अध्ययन भी ऑनलाइन होता है, वास्तु की ड्राइंग भी ऑनलाइन ही बनती है, व्हाट्सएप के द्वारा, ईमेल के द्वारा सारी चीज़ें होती हैं। तो इनका जो निर्माण होता है वो बहुत पहले ही कर लिया जाता है, क्योंकि डिस्पैच प्रोसेस में टाइम लगता है। अलग-अलग शहरों और दूरियों के हिसाब से कभी कहीं पर पहुंचने में चार दिन भी लगते हैं, कहीं पर जो है एक हफ्ता भी लग जाता है। इसलिए इनका निर्माण काफ़ी महीनों पहले ही कर लिया जाता है, ताकि आपको ये पहुंचने में समय नहीं लगे। और इसलिए ये वीडियो इतनी जल्दी डाला जा रहा है, ताकि अगर आप इन्हें प्राप्त करना चाहें तो आप हमसे जल्दी से जल्दी संपर्क कर करके अपने लिए प्राप्त भी इन्हें कर लें। इसीलिए इनकी जो सबसे खास बात होती है, किसी भी रत्न में, रुद्राक्ष में या फिर ज्योतिष से संबंधित किसी भी चीज़ में जो खास बात होती है कि आपने महंगे से महंगा रत्न पहना हो या रुद्राक्ष पहना हो, अच्छी से अच्छी क्वालिटी का, जब तक वो सिद्ध, अभिमंत्रित, जागृत और प्राण प्रतिष्ठा, ये चार चीज़ों से गुजरा हुआ नहीं होगा, वो आपके लिए काम बिल्कुल भी नहीं करने वाला है। वही चीज़ें इसमें होती हैं कि ये जो सामग्रियां हैं, इसमें से कुछ सामग्रियां जो कॉमन है, देखिए वैसे तो इसके अंदर जो है अलग-अलग जड़ी बूटियों की भस्म है, जो कि दुर्लभ जड़ी बूटियां होती हैं, उनका उपयोग किया गया है, तो वो सामान्य तौर पर मिलती नहीं है। लेकिन कुछ कॉमन सामग्रियां जैसे कि गोमती चक्र हो गई, कोड़ियाँ हो गई, ये हमें नॉर्मली किसी भी शॉप से मिल जाती है, आसपास के लोकल मार्केट से मिल जाती है। लेकिन सिर्फ लेने भर से पूजा पाठ में उसका उपयोग नहीं किया जा सकता है। उन चीज़ों का लेने के बाद सिद्ध, अभिमंत्रित, जागृत और प्राण प्रतिष्ठा होना जरूरी है, तभी वो चीज़ आपके जीवन में काम करती है, अन्यथा वो सोई हुई अवस्था में रहती है। इसी को बहुत से लोग नहीं समझ पाते हैं, इसीलिए गलती कर देते हैं। महंगे से महंगा रत्न तो ले लेते हैं, लेकिन उसकी सिद्धि अभिमंत्रित प्राण प्रतिष्ठा नहीं कराते हैं और बाद में जब कमेंट आता है कि लाभ ही नहीं करा। इसीलिए इनका जागृत होना बहुत ज़रूरी है, उसके बाद ही ये चीज़ें हमारे लिए काम करती है। तो इन पोटलियों का जो निर्माण है वो सिद्धियों के द्वारा होता है, यानी कि ये सारी सामग्री मंगल देव की सामग्री, शुक्र भगवान की सामग्री, गुरु भगवान की सामग्री को लेकर इनको सिद्ध अभिमंत्रित जागृत प्राण प्रतिष्ठा किया जाता है। उसके बाद इस पोटली का निर्माण किया जाता है।
ताकि आपको सही लाभ मिल सके। जब इसकी स्थापना आप आपके घर में करें तो लाभ मिल सके। स्थापना कैसे करनी है वो समझ लीजिए। सबसे पहले इसे रखना है आपको आपकी पूजा में। अब वो पूजा धनतेरस की हो सकती है, दिवाली की हो सकती है, देवउठनी ग्यारस की हो सकती है। डिपेंड करता है कि आपने ये पोटली कब मंगवाई और आपको किस पूजा के पहले ये मिल गई, उसके बाद वाली पूजा में इसे रखना है। रखने के बाद जब आप नॉर्मली पूजा कर लेंगे, आपके घर में जो विधि विधान होता है वो सब कर लेंगे, उसके बाद इससे आपको ज़्यादा कोई विधि विधान करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये पहले से ही सिद्ध पोटली है। तो इसके अंदर जो सामग्री है पहले से ही सिद्ध अभिमंत्रित जागृत करी हुई है। सिर्फ इसका वेलकम आपके घर में आपको करना है या आपके व्यवसाय पे करना है। वेलकम जैसे कि हम किसी नए भगवान का, किसी भगवान का कोई भी फ़ोटो लेकर आते हैं तो उसका एक उन्हें तिलक लगाना होता है, हल्दी कंकु चावल उन्हें अर्पित करना होते हैं। तो एक वेलकम जो होता है, तो इन पोटलियों का भी आप दिल से वेलकम करेंगे तो बस उसकी पूजा हो गई, अन्यथा और पूजा पाठ इसको नहीं करनी है। पूजा करने के बाद आप इसे उस उस दिन जिस दिन पूजा कराए उस दिन उसी पटिए पे या उसी मंदिर में या उसी स्थान पर रखे रहने दीजिए और अगले दिन इस पोटली को उठाकर आप आपके धन रखने वाले क्षेत्र में रख सकते हैं। जहाँ भी आप धन रखते हैं, जैसे कि आप किसी अलमारी में धन रखते हैं, किसी लॉकर में, किसी तिजोरी में धन रखते हैं, वहाँ रख दीजिए। आप व्यवसाय क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, आपकी कोई दुकान है, शोरूम है, तो वहाँ पे भी जो आपका गल्ला होता है, जो तिजोरी होती है, वहाँ पर इसे रख दीजिए। बस ये रखना है और ये अपना काम करना शुरू कर देगी। इसका जो अच्छे से अच्छा रिजल्ट है आपको 30 से 45 दिन में देखने को मिलता है और इसके जो संकेत हैं वो संकेत 2 से 3 दिन में आने लग जाते हैं और ये आपके ऑरा को मजबूत बनाते हुए आपके जीवन में काम करती है, क्योंकि इसके अंदर सात्विक जो चीज़ें होती हैं, सात्विक सामग्रियां होती हैं, तो ये आपके ऑरा से जुड़ती है, क्योंकि आपने इसकी स्थापना की है, आपने इनका वेलकम किया है, तो ये आपके लिए काम करना कर देती है। सौभाग्य में वृद्धि करती है। क्या क्या फ़ायदे हैं इसके, ये जो पूजन पोटलियाँ हैं इनके क्या क्या फ़ायदे लाभ हैं। आपके सौभाग्य में वृद्धि करेगी, आपका भाग्य जगाएगी, आपके जीवन में बरकत करेगी, आमदनी को बढ़ाएगी, आपके अगर खर्च ज़्यादा होते हैं तो उसे कम करेगी, आपके द्वार खोलेगी। अगर आप व्यवसायी हैं तो व्यवसाय में जो है आपके व्यवसाय को बढ़ाएगी और अगर आप नौकरी पेशा भी हैं तो भी आपके धन को लाभ तो करेगी करेगी। तो ख़ास तौर पे इन पोटलियों का जो वेलकम किया जाना चाहिए और जो विधि विधान किया जाना चाहिए वो घर की महिलाओं के द्वारा किया जाना चाहिए, क्योंकि लक्ष्मी जी से जुड़ी हुई ये पोटलियाँ होती हैं। वो अगर वेलकम करती हैं इनका और घर में स्थापित करती हैं, लक्ष्मी कन्या के द्वारा अगर होता है तो बहुत अच्छा रहता है, लेकिन अगर आपके यहाँ कन्या नहीं है तो आप खुद भी इसका कर सकते हैं वेलकम और स्थापना, इसमें कोई परेशानी नहीं है। अब इस पोटलियों के कुछ नियम हैं वो समझ लीजिए।
इन पोटलियों के अंदर जो सामग्री है वो कभी ख़राब ना हो, इसलिए उसका जब निर्माण करते करते हैं सामग्रियों की सिद्धि एक साथ होती है। देखिए, हर पोटली की अलग से सिद्धि नहीं होती है, जितनी भी सामग्रियां हैं सब एक साथ सिद्ध होती है, उसके बाद पोटली का निर्माण होता है। तो इनकी जो सामग्री होती है, सामग्रियों की सिद्धि होने के बाद, अभिमंत्रित प्राण प्रतिष्ठा होने के बाद उससे एक लेमिनेट किया जाता है ताकि किसी भी मौसम में, जैसे बरसात के मौसम में ज़्यादा नमी होने पर, ठंड के मौसम में भी ज़्यादा नमी होती है, वहाँ पर वो ख़राब ना हो, उसमें किसी तरह का कोई कीड़ा ना लगे, फूलन ना लगे, उसमें किसी तरह की कोई दीमक ना आए, इसलिए उसे लेमिनेट कर दिया जाता है। तो अभी एक पोटली का दर्शन कराते हैं आपको, जो कि अभी पैक नहीं की गई है, बाहर ही है। तो वो किस प्रकार दिखती है और वो किस प्रकार होती है, देखिए ये जो हैं, ये यही वाली जो पोटलियाँ हैं उन्हीं का ये आप इसको कच्चा रूप मान सकते हैं। तो इसके अंदर देखिए, जैसे कि ये जो पोटली है, सबसे पहले ये वाली देखिए, यही है वो सामग्री। इस इसके ऊपर जो है पूरा लेमिनेट कर दिया जाता है ताकि किसी भी मौसम में ख़राब ना हो। ताकि हमारी कोशिश ये रहती है आपको कोई भी चीज़ दें तो वो ज़्यादा से ज़्यादा समय तक उसका लाभ आपको मिलता रहे। तो इसके अंदर सामग्री देखिए, ये जो ऑरेंज कलर का आप देख रहे हैं, ये हल्दी हल्दी है, कंकु है, सिंदूर है इसके अंदर। और इसके अंदर पीछे देखिए, इसके अंदर जो है पूजा का कपड़ा होता है, ये जो सफ़ेद कलर का, पीला कलर का, ऑरेंज कलर का जो कपड़ा होता है, रेड कलर का कपड़ा ये होता है। तो इसके, इस कपड़े के अंदर वो सारी सामग्रियां हैं जिसकी अभी अब हम इतनी देर से बात कर रहे थे। उस कपड़े के अंदर वो सामग्रियां रखने के बाद इसको पूरा लेमिनेट किया हुआ है ताकि ये ख़राब ना हो, किसी भी मौसम में अच्छे से चले। उसके बाद इसको, इस जो ये जो लेमिनेट करी हुई जो पोटली है, इसको एक और कपड़े में, यहाँ पर पूजा वाले कपड़े में रख कर उसको पचरंगी धागे से यहाँ पर बांधा जाता है। उसके बाद ये इस रूप में हमें मिल जाती है। ये रूप इस पोटली का आ जाता है। और फिर इस पोटली को सुंदरता की दृष्टि से भी और सौभाग्य की दृष्टि से भी, क्योंकि माता लक्ष्मी को जो है सुंदर कपड़े, चमकीले कपड़े, रेशमी कपड़े बहुत ज़्यादा आकर्षित भी करते हैं और पसंद भी हैं। जो ऐसे कपड़े अपने पास रखता है उन्हें उनकी कृपा, उन पर माता लक्ष्मी की कृपा हमेशा बनी रहती है। फिर इस पोटली को इस रेशमी कलर, रेशमी पोटली में इसको रख दिया जाता है और फिर उसके बाद इसका इस प्रकार का रूप आता है। तो यहाँ पर ये पूरी प्रोसेस होती है। ये पूरा जो है ये एक कच्चा रूप कह सकते हैं और ये एक फाइनल रूप है। इस पोटली में आप इस पोटली को चाहें तो धन रखने वाली जगह पे इसको रख दीजिए, और अगर आप टांगना चाहें इसको तो इसको टांग भी सकते हैं। यहाँ पर इसके अंदर जो हैं इसके फीते दिए हुए होते हैं, वहाँ पर आप इसको टांग भी सकते हैं। आपके घर के मंदिर में, व्यवसाय के मंदिर में भी इसे रख सकते हैं, वहाँ पर भी ये लाभ देगी आपको। सभी तरीके से इसका प्रयोग किया जा सकता है।
तो इतना ही था इस वीडियो में। इस पोटली की पूरी विशेषताएं, उपयोग और महत्व आपको बताना था। इस पोटली का को प्राप्त करने के लिए आप हमसे व्हाट्सएप पर संपर्क कर सकते हैं, जो कि स्क्रीन पर इस वक्त आपको नंबर दिखाई दे रहा है। इस पोटली की कितनी दक्षिणा है, कितना मूल्य है, वो आपको व्हाट्सएप पर बता दिया जाएगा और ये कैसे आप तक पहुंचेगी सारी चीज़ें बता दी जाएगी। कितनी इसकी साइज़ है वो आपको बता देते हैं। करीबन करीबन इसकी जो फाइनल साइज़ है वो तीन इंच इंटू तीन इंच है, यानी कि तीन इंच ये चौड़ी है और तीन इंच लंबी है और लगभग दो से ढाई इंच ये मोटी है। मतलब इसके अंदर इतनी इतनी ज़्यादा सामग्री हमने डाली हुई है कि इसको जब आपके पास ये आए तो आपको जब इसको आप हाथ में भी स्पर्श करेंगे तो ये एक पोटली की तरह आपको बिल्कुल उसका अनुभव कराएगी और रखने के बाद जितनी ज़्यादा सामग्री होती है उतना ज़्यादा हमें लाभ भी मिलता है, तो वो भी होगा।
जो
ज्योतिष से संबंधित कोई भी चीज़ है, चाहे वो रत्न हो, रुद्राक्ष हो, कोई माला हो, छोटा सा कोई एक तावीज़ हो या ये पोटलियाँ हो, ये तभी आपके जीवन में काम करती हैं जबकि ये आपके ओरा से मेल खाती है, यानी कि आपके ओरा से जुड़ती है। ओरा क्या होता है? हमारा आभा मंडल। इसको अगर हम नेगेटिव वे में लेकर प्राप्त करेंगे तो ये आपके ओरा से मेल नहीं खाएगी और ये आपके जीवन में काम नहीं करेगी। अगर इसको आप पॉजिटिव वे में लेकर आपके जीवन में उपयोग करेंगे कि हाँ, इस तरह की कोई पोटलियों का निर्माण भी दुनिया में होता होगा, होता है, और ये हमारे जीवन में हमारा सौभाग्य बदलेगी, हमारा व्यापार बढ़ाएगी, हमारे घर में सौभाग्य को बढ़ाएगी, तो ये आप पर काम करेगी।
जो ज्योतिष
इसको सच मानते हैं, अपने जीवन में एक उपयोगी हमारे ओरा से काम करती है और हमारा ओरा जुड़ा होता है हमारे मस्तिष्क से, हमारे मन से।
ये चीज़ें समझते हैं।
अगर आप किसी भी रत्न रुद्राक्ष को धारण कर रहे हैं और वहाँ पर आपने सोच लिया धारण करते से ही कि ये रत्न और रुद्राक्ष तो हम रिटर्न करेंगे एक दिन, तो वो रत्न रुद्राक्ष आपको रिटर्न ही करना पड़ेगा, उसका लाभ आपको जीवन में कभी नहीं मिलेगा, क्योंकि आपने आपका ओरा उससे ऐसा जोड़ दिया था कि ये हमको पहनना ही नहीं है, हमें तो रिटर्न करना है, तो वो रिटर्न ही करना होता है। जो लोग ये सोचते हैं कि नहीं, अब ये जो रत्न रुद्राक्ष मेरे पास आया है ये मेरा भाग्य बदलेगा, उसका भाग्य बदलने लग जाता है, क्योंकि ओरा पॉजिटिव जुड़ गया उस चीज़ से भाग्य बदलने के लिए। और कुछ लोग तो बहुत ही खुशकिस्मत होते हैं जो ना नेगेटिव सोचते हैं ना पॉजिटिव सोचते हैं, सिर्फ धारण कर लेते हैं और स्थापित कर लेते हैं। तो उनके जीवन में क्या होता है कि ओरा जो पहले से बैलेंस होता है, ये चीज़ें आने के बाद और ज़्यादा बैलेंस हो जाता है उनके लिए, और उनके नवग्रह उनको और अच्छा रिजल्ट देने लगते हैं। ऐसे जो लोग हैं, अगर सौ में से बात करें जाएँ तो वो टेन परसेंट ही होते हैं, नेगेटिव ज़्यादा होते हैं सत्तर परसेंट, और यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट हम पॉजिटिव लोगों को ले सकते हैं। तो आप विश्वासपूर्वक लीजिए, श्रद्धा से लीजिए, आस्था के साथ लीजिए और आपके जीवन पर ये पोटलियाँ काम करेंगी, बिल्कुल करेंगी। बहुत सारे कमेंट आते हैं हमारे पास व्हाट्सएप पे, रोज़ाना के करीबन पाँच हज़ार से ज़्यादा मैसेज आते हैं, बारह हज़ार से ज़्यादा लोग जुड़े हुए हैं व्हाट्सएप पर और इतने कमेंट आते हैं कि रत्न रुद्राक्ष पहनने के बाद, बीज मंत्रों का जाप करने के बाद उनके जीवन बदल रहे हैं, उनके जीवन में पॉजिटिव रिजल्ट आ रहे हैं। उनका जो जीवन पहले था, हमसे जुड़ने के बाद वो जीवन बदलता जा रहा है पॉजिटिव वे में। सारे कमेंट आपके साथ शेयर करने के लिए कहीं भी इतना बड़ा प्लेटफॉर्म है ही नहीं। अगर व्हाट्सएप पर भी हम मैसेज करेंगे तो तीस मैसेज से ज़्यादा, तीस पिक्चर से ज़्यादा एक बार में भेज नहीं सकते हैं। और फिर होता क्या है कि आप लोगों में से कुछ लोगों को तो वो मैसेज पसंद आ जाएंगे क्योंकि आप जुड़े हुए हैं हमसे, भरोसा रखते हैं, विश्वास रखते हैं, लेकिन बाकी के लोगों को डिस्टर्ब भी वहाँ पे होता है जब इतने सारे इमेजेस उनके व्हाट्सएप पर जाते हैं, इसलिए वो मैसेज भेजने में हम असमर्थ हैं। अदरवाइज़ किसी बड़े-बड़े अवार्ड की हमें ज़रूरत नहीं है। आपके द्वारा भेजे भेजे जो छोटे-छोटे मैसेज के स्क्रीनशॉट बना रखे हैं, अगर उसी को फ्रेम करके लगाया जाएगा तो वही किसी अवार्ड से कम नहीं है। और ऐसी अनगिनत फ्रेम भरा जाएगी, फ़ोटो फ्रेमिंग, लेकिन आपके जो, जो रिप्लाई आए हैं हमारे पास, जिसे, जिसे जातक का फीडबैक, कस्टमर फीडबैक कहते हैं, वो बहुत ज़्यादा है। तो इस तरीके से बहुत सारे रिप्लाई आप लोगों के आए हुए हैं और बहुत सारे हमने उसको संभाल के रखे भी हैं। सिर्फ भेज इसलिए नहीं पाते हैं क्योंकि व्हाट्सएप ग्रुप में भी भेजते हैं तो भी डिस्टर्ब होता है, ब्रॉडकास्ट लिस्ट पे भी भेजते हैं तो भी डिस्टर्ब होता है उसमें, इसलिए। लेकिन एक वीडियो भविष्य में ज़रूर बनाया जाएगा जिसमें कि हम क्या करेंगे, जितने भी आपके रिप्लाई आए हैं सभी की एक क्लिप बना दी जाएगी, चाहे वो आधे घंटे की बने, एक घंटे की बने या पाँच घंटे की बने, और एक रिप-, एक अपलोड जरूर किया जाएगा, ये कोशिश रहेगी। और गोल्डन मोमेंट्स उसको नाम दिया जाएगा। तो ये सारी चीज़ें तो और चलती रहेंगी। अभी आप इन पोटलियों पे ध्यान दीजिए, ये वीडियो इसलिए जल्दी अपलोड किया जा रहा है, और व्हाट्सएप पे संपर्क कर लीजिएगा। विश्वास के साथ आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, नए टॉपिक के साथ।
मिलते हैं आस्था के साथ लीजिएगा।
लोगों की ज़िंदगियां बदल रही हैं ज्योतिष के उपाय करके। हमारी कोशिश ये हो रही है कि भ्रांतियां दूर करते जाएं धीरे धीरे। ओ डायमंड, डायमंड को हमने जो है अंगूठे में पहनाना शुरू किया। लोगों को कहा कि अंगूठे में डायमंड पहनिए, चांदी का छल्ला पहनिए अंगूठे में, डायमंड को अंगूठे में पहनिए, पहली उंगली से निकालिए, तीसरी अनामिका उंगली से निकालिए, अंगूठे में पहनिए। लोगों ने पहनना शुरू किया और उनको इतना बढ़िया रिजल्ट आया है। उनके कमेंट आए कि जितना पहले रिजल्ट नहीं था उससे कहीं ज़्यादा अच्छा रिजल्ट अंगूठे में मिल रहा है। रुद्राक्ष पहनने के नियम भी बताए। हाँ, इसके अंदर भी, इस, इस पोटली के अंदर भी रुद्राक्ष भी हैं, वो बताना आपको भूल गए थे। इसके अंदर रुद्राक्ष भी है, इसके अंदर चांदी धातु के कुछ टुकड़े भी हैं और स्वर्ण धातु के कुछ टुकड़े भी हैं इसके अंदर, बिल्कुल है। और इसके अंदर जो है एक हमने एक छल्ला भी डाला हुआ है जो कि गोल्ड मिक्स छल्ला है। उसमें इतनी ज़्यादा मात्रा में छल्ला तो गोल्ड नहीं है कि उसमें करीबन आधा ग्राम या एक ग्राम गोल्ड हो। उसके उस जो छल्ला इसके अंदर डाला गया है उसमें कुछ मात्रा में छल्ला भी है। एक सबसे ज़रूरी नियम जिसको अगर नहीं बताया तो ये जो पोटलियाँ हैं ये राख हो सकती है, कचरा हो सकती है। ये जो कच्चा रूप है, ये जो कच्चा रूप है ये गुप्त सिद्धियों के द्वारा सिद्ध होता है। यानी कि जो ये नवग्रहों की सिद्धियां होती है, बरकत सिद्धियां होती हैं, ये सब गुप्त सिद्धियां होती हैं। जो इस, जो इसके अंदर सामग्रियां होती हैं उसका जब संकल्प किया जाता है, उनको जब प्रतिष्ठित किया जाता है, प्राण प्रतिष्ठा, वो भी सब गुप्त सिद्धियों से होती हैं। तो इस पोटली को, मतलब इस पोटली को आप बार बार ना ही खोलें तो अच्छा है। बार बार खोलकर ना ही देखें और ना ही खोलें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, आपको रिजल्ट पूरे पूरे मिलते रहेंगे। लेकिन अगर आप बार बार खोलकर इसे देखते हैं तो फिर जो लाभ मिलने का जो परसेंटेज है वो कम होता जाएगा, क्योंकि गुप्त सिद्धियां फिर गुप्त नहीं रहेंगी, वो सार्वजनिक होती जाएंगी। हाँ, एक बार आपके पास जब आती हैं तो शुरू में ज़रूर देख लीजिए, उसके बाद इसी पोटली में इसे पैक कर दीजिए। और ये जो लेमिनेट करा हुआ जो रहता है जिसके अंदर की मेन पोटली है, ये जो है ये तो सुंदरता के हिसाब से पोटली है और आपको रखने में अच्छा लगे इसलिए पोटली है, मेन पोटली इसके अंदर है। इस लेमिनेट को आपको जीवन में कभी भी खोलकर नहीं देखना है। अगर आपने इसे खोलकर देखा तो इसके अंदर की जो गुप्त सिद्धियां हैं, जो गुप्त प्रतिष्ठा की हुई हैं, वो सारी राख हो जाएगी, कचरा हो जाएगी, आपकी दक्षिणा भी वेस्ट चली जाएगी और आपको लाभ भी नहीं मिलेगा। और पोटली तो बिल्कुल खाक हो जाएगी। मतलब इसको कह देते हैं, कहते, कहते हैं कि पोटली जो है मृत हो गई है। तो इसको मृत मत कीजिएगा, इसको खोल के मत देखिएगा। आपके मन में यही एक इच्छाएं उठती हैं कि इन पोटलियों का निर्माण क्या होता है, इसके अंदर कौन-कौन सी चीज़ें होती है, वो हमने अभी बता ही दिया इतनी लंबी वीडियो में कि कौन-कौन सी चीज़ें होती है और क्या-क्या इसके अंदर हम डालते हैं, कौन-कौन सी चीज़ों से प्रतिष्ठा करते हैं। इन्हें आप खोलकर बिल्कुल भी मत देखिएगा, ये सारी चीज़ें राख हो जाएंगी। तो ये एक नियम है, छोटा सा बता दिया। इसके बाद भी अगर आपको खोल के देखने की इच्छा है तो आप देख सकते हैं, स्वतंत्र हैं आप अपनी तरफ से। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, ज्योतिष से संबंधित, रत्न रुद्राक्ष से संबंधित। निःशुल्क जन्म कुंडली अध्ययन द्वारा अपना रत्न रुद्राक्ष जानने, निःशुल्क अध्ययन हस्तरेखा अध्ययन के द्वारा अपना रत्न और रुद्राक्ष जानने के लिए आप हमारे इसी व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। इन पोटलियों को प्राप्त करने के लिए भी संपर्क कर सकते हैं। जुड़े रहिए ज्योतिषी चैनल से, व्हाट्सएप पर भी और यूट्यूब पर भी। ओम साई राम, जय माता दी, ओम नमः शिवाय, भगवान विष्णु की जय हो, लक्ष्मी माता की जय हो।